Gulbarga शहर के Jawar-E-Hind उर्दू मीडियम स्कूल में Mazhar Alam Khan और Gouse Mattemud के लिए तहनीती प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था। हाल ही में Mazhar Alam Khan KUDA Chairman बने हैं और Gouse Mattemud की वाइफ वार्ड नंबर 19 की कॉरपोरेटर परवीन बेगम को कॉरपोरेशन में फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया है। Jawar-E-Hind School ट्रस्टी जनाब साजिद हुसैन अमेटी, अहलियान मोहल्ला और मस्जिद कमेटी की जानिब से Mazhar Alam Khan और Gouse Mattemud को मुबारकबाद पेश की गई है। Mazhar Alam Khan और Gouse Mattemud ने इस मौके पर तहनीती प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर इज्जत नवाजने के लिए सभी का शुक्रिया अदा किया है। प्रोग्राम में मौजूद सभी लोगों ने Mazhar Alam Khan और Gouse Mattemud के कारनामों को सराहते हुए आगे ऐसे ही शहर के डेवलपमेंट के लिए काम करने की गुजारिश की है। Jawar-E-Hind शहर का कदीम उर्दू मीडियम स्कूल है जो हाल ही में अपने 50 साल पूरे कर चुका है। इस स्कूल से कई स्टूडेंट्स तालीम हासिल कर आज देश विदेश में अपना नाम रोशन कर रहे हैं। और साथ ही इस प्रोग्राम के जरिए साजिद अमेटी को अप्रिशिएट कर तमाम लोगों ने कहा, ये आज के मॉडर्न दौर में न्यू टेक्नोलॉजी के साथ तब्दीलियां लाकर Jawar-E-Hind उर्दू मीडियम स्कूल को पहले से काफ़ी अच्छे अंदाज में चला रहे हैं। Mazhar Alam Khan और Gouse Mattemud के लिए ऑर्गेनाइज किए गए फेलिसिटेशन प्रोग्राम की डिटेल जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें।
आज बड़ी खुशी हो रही है कि Jawar-E-Hind School में मुझे और Gouse Mattemud साहब को यहाँ बुलाकर इज़्ज़त अफजाई की गई। उसके लिए मैं दिल की गहराइयों से साजिद अली साहब का और तमाम मोहल्ले मोहल्ले वालों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे कांग्रेस पार्टी ने, हमारे तमाम लीडरों ने Gulbarga अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन बनाया है। मैं चेयरमैन बनकर तकरीबन चार साढ़े चार महीने हो गए हैं। चेयरमैन बनने के फौरी बाद इलेक्शन डिक्लेयर हुआ, तीन महीने कोड ऑफ कंडक्ट में चले गए। अभी अभी एक, एक महीना डेढ़ महीना हुआ है। मैं जब से चेयरमैन बना हूँ कोशिश कर रहा हूँ पूरे शहर भर में किस तरीके से शहर के डेवलपमेंट हो, किस तरीके से प्लानिंग हो, तो उसके लिए काम किया जा रहा है। सिटी को किस तरीके से आगे बढ़ाना है, तो वो काम चल रहा है। आने वाले तीन चार महीने में वो कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं बड़ा खुश खुश नसीब हूँ, मेरे हाथों में वो काम चल रहा है। और आपके बीच आपके कॉरपोरेटर जनाब Mattemud साहब जो जो, जो आपके सामने इलेक्शन में आए थे, यहीं पर हम हम लोगों ने Jawar-E-Hind School के सामने एक फंक्शन किया था, जिसमें हम लोगों ने वादा किया था आप लोगों के सामने ठहर कर, आप हमारे मक्तेमूड साहब को जिता कर लाइए, हम जितने भी मसाइल हैं हमारे मोहल्ले के कोशिश करेंगे उन पाँच सालों में कंप्लीट करने की। जिस हिसाब से हमने आप लोगों के सामने वादे किए थे उस हिसाब से अब एक साल हो गया है Gouse Mattemud साहब को शपथ लेकर, अब ये दूसरे साल में वो फाइनेंस कमेटी के चेयरमैन बन गए। पिछले साल मैं समझता हूँ Gouse Mattemud साहब अपनी जद्दोजहद से हर वो लीडर के पास अपने मोहल्ले के जितने भी मसाइल हैं उन मसाइल को ले जाकर रखा करते हैं और रख कर लड़ कर इन्हें अपने मसाइल को फंड लेकर आने की कोशिश कर कर मोहल्ले में काम कराने की कोशिश कर रहे हैं। तकरीबन काम हो गए हैं और तकरीबन काम होने बाकी है। तो मैं समझता हूँ अब Gouse Mattemud साहब खुद चेयरमैन बने हैं, अब ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा इस मोहल्ले के जो बचे हुए काम है वो पूरे होने में। बाकी का जो बचता है मैं Gouse Mattemud साहब को तवक्कुन दिलाना चाहता हूँ, जो भी बचेगा मैं मेरे तरफ से, मेरे तरफ से मतलब मैं जीडीए के तरफ से Gouse Mattemud साहब का पूरी तरीके से ताउन दूंगा ये मोहल्ले की तरक्की के लिए। ये मोहल्ले के लिए तमाम शहर में जहाँ भी हो सकता है, गार्डन डेवलपमेंट हो या रोड डेवलपमेंट हो या खूबसूरती ब्यूटिफिकेशन के लिए कोई चौक डेवलपमेंट हो, उन तमाम चीज़ों को काम करने की हम दोनों, हम दोनों ने ए, कोशिश करेंगे। कोशिश कर कर इसको बिल्कुल जिस हिसाब से हमारे लीडरों ने हमको बनाया है उस हिसाब से हम, हम उनकी उम्मीद पे पूरा उतरेंगे। ख़ास तौर से हमारे जो लीडर हैं एआईसीसी के सदर जनाब मल्लिकार्जुन खड़गे साहब और प्रियंक खड़गे साहब, डॉक्टर शरण प्रकाश पाटिल साहब और ख़ास तौर से हमारे यहाँ की जो एमएलए साहिबा तो कनीज़ फातिमा साहिबा ने हम लोगों के ऊपर उम्मीद, हम लोगों के ऊपर भरोसा कर कर हम लोगों को बनाया है, तो हम उनके भरोसे पे और तमाम अवाम जो हम लोगों के ऊपर उम्मीद रखी हुई है हम उन, उन उम्मीदों पे पूरा उतरेंगे। ये कहते हुए मुझे यहाँ पर बुलाया गया है, उसके लिए ख़ास तौर से मैं Jawar-E-Hind School के चीफ, चीफ ट्रस्टी जनाब साजिद हुसैन साहब को और तमाम मोहल्ले के जो यहाँ पर आए हैं उन तमाम लोगों को दिल की गहराइयों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे यहाँ बुलाकर मुझे शाल पोशी और गुल पोशी देकर मेरी हिम्मत को बढ़ाया है। आप इसी तरह आप लोग हमारे पीछे रहिए, हमारे साथ रहिए, हमें ऐसी हिम्मत दीजिए। हम इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में जो भी हमारे से बन पड़ सकता है, जो भी हम काम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा काम कर कर आपके बीच में लेकर आएंगे। मुझे यहाँ बुलाकर इज़्ज़त अफजाई की गई, उसके लिए मैं तमाम मोहल्लेदार से, मोहल्ले वालों से, हमारे जवारिन के तमाम ट्रस्टियों से मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ।
आज हमें यहाँ पर बुलाकर तहनीत पेश किया। मैं साजिद साहब का, उनके तमाम स्कूल वालों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं सबसे पहले वार्ड नंबर 19 की तमाम आवाम का दिल की अमीर गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उन्होंने ही मुझे अपना कीमती वोट देकर कामयाब किया और उसी तरह चलते हुए आज मुझे हमारे बड़े लीडरान, हमारे नॉर्थ के एमएलए माँ मैडम कनीज़ फ़ातिमा साहिबा, फ़राजुल इस्लाम साहब, हमारे Mazhar Alam Khan साहब और इनके तमाम साथी मिलकर मुझे महानगर पालिका में फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया। आप लोग अपना कीमती वोट देने के बाद, मुझे कामयाबी मिलने के बाद आज अल्लाह ताला के फजल करम से मुझे फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया। मैं बराबर इस वार्ड का ही नहीं, इंशाअल्लाह ताला पूरा gulbarga सिटी में मुझसे जो जो भी काम आ सकता है मैं उसको बाखूबी बड़ी जुस्तजू के साथ उसको अंजाम दूंगा। बराबर रात हो या दिन हो, जब भी मेरी ज़रूरत इस वार्ड में, gulbarga नॉर्थ में और साउथ में, जहाँ भी मेरी ज़रूरत पड़ेगी इंशाअल्लाह ताला मुझको जहाँ भी बुलाया गया जाएगा, मैं खिदमत को अंजाम देने के लिए बराबर एनी टाइम रेडी रहूँगा। मैं मुझको यहाँ बुलाकर जो तहनीत पेश किया गया Jawar-E-Hind School के जानिब से हमारे साजिद एम साहब का तहे दिल से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ।
मैं हमारी मस्जिद की कमेटी की जानिब से, बल्कि मोहल्ले के तमाम लोगों की जानिब से जनाब Mazhar Alam Khan साहब और Gouse Mattemud साहब को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इसी तरह हमारे एरियों के जो सुलझे हुए मसाइल हैं उनको बड़ी आसानी के साथ, बड़ी तवक्को आपसे लगी हुई है, बड़ी आसानी के साथ उसको हल निकालें और हमारे मोहल्लों को भी तरक्की दें। अल्लाह ताला आपसे बहुत बड़ा काम ले रहा है, बड़ी आसानी के साथ इन कामों को आपको पाए तकमील तक पहुँचाने के अल्लाह ताला क़ुव्वत दे, ताकत दे। मैं बड़ी दिल की अमीक गहराइयों से जनाब Mazhar Alam Khan साहब और जनाब Gouse Mattemud साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और ट्रस्टी Jawar-E-Hind School के जो ज़िम्मेदारान हैं उन्होंने भी यहाँ जो नशिस्त रखी है और उनको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस तरह से जो महफ़िल आज हम सजाए हुए सजाए हुए हैं, ये महफ़िल हमेशा हर इलाक़ों में होनी चाहिए, क्योंकि एक शौक़, एक जज्बा होता है कि आदमी आ, सुनने से ज़्यादा देखने से और जज्बा पैदा हो जाता है। जब ये दोनों नौजवानों को हम तहनीत पेश कर रहे हैं और इनके दिलों में और जज्बा पैदा हो जाता है कि हमारी कौम के लिए हम और क्या-क्या करना चाहते हैं। तो इसी तरह आज नहीं, Jawar-E-Hind School एक ज़माने से अरसे दराज से जो है मशहूर मारूफ स्कूल, उर्दू स्कूल, और आज पूरी कौम हमारी कौम को जाहिलाना अंदाज में देखना चाहती है। लेकिन याद रखें, जो आदमी अपनी मादरी ज़बान से तालीम हासिल करता है वही आसमानों के सितारों को छू सकता है। और याद रखो कि आज पूरी कौम, आज पूरी कौम हमको जाहिलाना तौर से देखना चाहती है, लेकिन याद रखें हम इल्म के एतबार से हर कदम पर, हर ज़ाविये पे आगे बढ़ने की कोशिश करना है। और यही Jawar-E-Hind School आज से नहीं, अरसे दराज से ये उर्दू, क्योंकि उर्दू आज जो लफ्ज़ है ये बहुत कम देखने को मिलता है। उर्दू की जान, उर्दू की पहचान जो हम लफ्ज़ निकालते हैं ये आज ख़त्म होते नज़र आ रही है। याद रखें, अपने बच्चों को अगर ऊंचे मुकाम पर देखना चाहते हैं तो फिर मादरी ज़बान में आप अपने बच्चों को तालीम देना होगा। मैं हमारे ट्रस्टी को भी जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ कि स्कूल को बड़ी जो है नए अंदाज से जो है स्कूल को जो है तज़ईन नौ कहें और बड़े अच्छे अंदाज में जैसे ही अंदर मैं दाखिल हुआ, ऑफिस को देखकर बड़ा खुश हुआ कि मेरा ताल्लुक़ अब से नहीं, वली अहमद साहब के दौर से भी यहाँ आना जाना रहा है और हमारे मरहूम नसीर साहब यहाँ के टीचर भी रहे हैं कि उनके दौर में भी मुझे यहाँ आना जाना हुआ कि अब से और पहले से और आपको देखता हूँ तो बड़ी खुशी होती है, क्योंकि हमारे इदारों को अगर हम तरक्की देखना चाहते हैं तो फिर हमारे बच्चों के इन इदारों से जोड़नी चाहिए। और, और आगे की जो मसाइल हैं, हमारे दो नौजवान हैं और इन पेचीदा मसाइल को बड़ी आसानी से जो है हल कर लेंगे। मैं बहुत ही अपनी अमीक दिल की गहराइयों से जनाब ट्रस्टी Jawar-E-Hind School के साबिर साहब और दोनों हजरात का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह से मेरी दुआ है परवरदिगारा इन दोनों को सेहत व आफ़ियत के साथ इसी तरह कौम मिल्लत का काम करने का जज्बा इनके दिलों में अता फरमाए, आमीन।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज new modern education charitable trust की तरफ से हमारे Jawar-E-Hind School की तरफ से जो तहनीती प्रोग्राम रखा गया था, ये हमारे एरिया कारपोरेटर जनाब Gouse Mattemud साहब वार्ड नंबर 19 को फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया इसीलिए, और हमारे Mazhar Alam Khan साहब जिनको KUDA Chairman बनाया गया है, और इन्हीं लोगों के लिए जो है ना हिम्मत अफजाई के लिए ये तहनीती प्रोग्राम हमारे स्कूल की तरफ से, हमारे ट्रस्ट की तरफ से और अहलियान मोहल्ला और मस्जिद कमेटी की तरफ से रखा गया था। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे Gouse Mattemud साहब और Mazhar Alam Khan साहब इंशाअल्लाह इस ओहदों को पाकर आगे और कौम व मिल्लत के लिए तरक्की का काम करेंगे। अल्लाह इन लोगों के अज़ाइम को कबूल करे और इसी तरह उनको बुलंदियों पर पहुँचाए।